नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं UPRVUNL का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जिसमें अपन Non-Technical के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन दे रखा है, कल पढ़ना मुहावरे का उचित अर्थ क्या होता है? कल पढ़ना होता है उस इस मुहावरे का उचित अर्थ बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चैन मिलना। कल पढ़ना का मतलब क्या होता है? चैन मिलना। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, कौन सा पर्यायवाची शब्द युगम शुद्ध है? इनमें से कौन सा पर्यायवाची शब्द है जो कि युगम सही है, शुद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यक्षराज का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? कुबेर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। चलिए अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, संस्कृत से विकृत होकर हिंदी में आए शब्द क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों उनको कहा जाता है तद्भव शब्द। उनको क्या कहते हैं? संस्कृत से विकृत होकर हिंदी में आए शब्दों को क्या कहते हैं? तद्भव शब्द। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यायवाची शब्द सब समूह शुद्ध है? इनमें से कौन सा पर्यायवाची शब्द समूह शुद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आश्रम, मठ, विहार। ये सभी क्या है? शुद्ध शब्द है, पर्यायवाची शब्द। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आश्रम, मठ, विहार। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, विनाश के लक्षण प्रकट होना अर्थ के लिए उचित मुहावरा होगा। विनाश के लक्षण प्रकट होना मुहावरे का अर्थ बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चींटी के पर लगना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चींटी के पर लगना। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सीमा खाना खा लिया वाक्य का शुद्ध रूप क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सीमा ने खाना खा लिया। इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? सीमा ने खाना खा लिया। सीमा खाना खा लिया, इस वाक्य का शुद्ध रूप बताना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीमा ने खाना खा लिया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? इनमें से तत्सम शब्द को बताना था, जिसमें ऑप्शन दे रखा था तिक्त, चसक, खिचड़ी, ठुमरी। तो राइट आंसर हो जाएगा तिक्त। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा इंद्र का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो दोस्तों इंद्र का पर्यायवाची शब्द बताना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पुरंदर। राइट आंसर क्या होगा? पुरंदर। अगला क्वेश्चन, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी तरह की जिम्मेवारी का ना होना वाक्यांश के लिए उचित लोकोक्ति कौन सी है? वाक्यांश क्या दे रखा है? किसी तरह की जिम्मेवारी का ना होना, इस वाक्यांश के लिए उचित लोकोक्ति बतानी है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आगे नाथ ना पीछे पगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आगे नाथ ना पीछे पगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्भव नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द है जो कि तत्भव नहीं है? ऑप्शन एक दे रखा हल्दी, दो दे रखा है नो, तीन दे रखा है शक्ति, चार दे रखा आग। तो इसका राइट आंसर बताना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शक्ति। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है नाच न जाने आंगन टेढ़ा लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? नाच न जाने आंगन टेढ़ा, इस लोकोक्ति का अर्थ बताना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा काम न जानना और बहाने बनाना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? काम भी न जानना और बहाने बनाना। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है विलोम शब्दों का कौन सा युग्म सही है? इन विलोम शब्दों में से बताना है कि कौन सा युग्म सही है, जिसमें दे रखा है लुप्त, आगत, लिप्त, निर्लिप्त, निर्लिप्त। ऑप्शन तीन दे रखा है विस्तृत, सामान्य। ऑप्शन चार दे रखा है बर्बर, अभद्र। तो इन विलोम शब्द का सही युग्म बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लिप्त, निर्लिप्त। राइट आंसर क्या हो जाएगा? लिप्त का क्या होता है? निर्लिप्त होता है। विलोम, एक दूसरे के विलोम का सही युग्म कौन सा इनमें से? लिप्त का क्या होता है? निर्लिप्त। तो, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा समष्टि का विलोम शब्द बताइए। तो समष्टि का विलोम शब्द होता है व्यष्टि। राइट आंसर क्या हो जाएगा? व्यष्टि। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा चौकी शब्द का तत्सम शब्द रूप कौन सा है? चौकी शब्द होता है, इसका तत्सम रूप कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चतुष्पादिका। राइट आंसर क्या होगा? चतुष्पादिका। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा विजय रोज सुबह घूमने जाती है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? ये वाक्य दे रखा है विजय रोज घूमने, रोज सुबह घूमने जाती है, तो वाक्य में अशुद्धि को बताना है कौन सी है इनमें से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रिया संबंधी अशुद्धि। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है स्तुत्य का विलोम शब्द क्या होता है? तो दोस्तों स्तुत्य का विलोम शब्द होता है निंद। क्या होता है? निंद। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है बच्चे ने खिलौना लाओ, बच्चे ने खिलौना लाओ वाक्य का शुद्ध रूप बताना है। तो दोस्तों बच्चे ने खिलौना लाओ का शुद्ध रूप होता है बच्चे के लिए खिलौना लाओ। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बच्चे के लिए खिलौना लाओ। अगला क्वेश्चन, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन अनिवार्य रूप से पंचवर्षीय योजना को वार्षिक किस्त में विभाजित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीय योजना। कौन करता है? केंद्रीय योजना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता की खोज से संबंधित नहीं है? इनमें से कौन है जो कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज से संबंधित नहीं है? ऑप्शन एक दे रखा है अलेक्जेंडर बर्न्स, दो दे रखा है आर डी बनर्जी, तीन दे रखा है रवि शास्त्री भंडारी, चार दे रखा है चार्ल्स मेसन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रवि शास्त्री भंडारी है जो कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज से संबंधित नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा त्रिपुरा का राज्य पुष्प है? इनमें से कौन है जो कि त्रिपुरा का राज्य पुष्प है? तो दोस्तों त्रिपुरा का राज्य पुष्प है नागेश्वर। क्या है? नागेश्वर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, वार्षिक वित्तीय विवरण में विभिन्न भाग शामिल होते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा इसमें शामिल नहीं है? ऑप्शन एक दे रखा है सार्वजनिक खाता, दो दे रखा आकस्मिकता निधि, तीन दे रखा है समेकित निधि, चार दे रखा है राजकोष विपत्र। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा राजकोष विपत्र। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, पहली पंचवर्षीय योजना में किस पर ध्यान केंद्रित किया गया था? पहली पंचवर्षीय योजना थी उसमें किस पर ध्यान केंद्रित किया गया था? जिनमें ऑप्शन दे रखा था एक निरीक्षण मूलक मॉडल के आधार पर निजी क्षेत्र का विकास करना, ऑप्शन दो दे रखा है कीन्सियन अर्थशास्त्र पर आधारित सार्वजनिक निजी भागीदारी विकसित करना, ऑप्शन तीन दे रखा था हेरोड डोमर मॉडल के आधार पर तृतीयक क्षेत्र का विकास करना, और ऑप्शन चार दे रखा था हेरोड डोमर मॉडल के आधार पर प्राथमिक क्षेत्र का विकास करना। तो दोस्तों पहली पंचवर्षीय योजना था, योजना थी उसका ध्यान केंद्रित था किस पर? हेरोड डोमर मॉडल के आधार पर प्राथमिक क्षेत्र का विकास करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, न्यायालय के बाहर किसी विवाद का अनौपचारिक समाधान किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों न्यायालय के बाहर किसी भी विवाद का अनौपचारिक समाधान किस नाम से जाना जाता है? माध्य स्तंभ के नाम से, जिसको क्या कहते हैं? आर्बिट्रेशन। क्या कहते हैं? आर्बिट्रेशन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रपति के जन्म दिवस को भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो दोस्तों सर्वपल्ली राधाकृष्णन है, उनके जन्म दिवस को भारत के, भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रपति ने लोकसभा को दो बार भंग किया था? तो दोस्तों के आर नारायणन है, उन, उन्होंने लोकसभा को दो बार भंग किया था। कितनी बार किया था? दो बार लोकसभा को भंग किया था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, मध्यकालीन युग में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना अर्थात पुनरुद्धार किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों यह किया गया था धर्मपाल के द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? धर्मपाल के द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प वेदों को याद करने के आठ तरीकों में से एक नहीं है? इनमें से कौन सा विकल्प है जो कि वेदों को याद करने के आठ तरीकों में से एक नहीं है? ऑप्शन एक दे रखा है दंडपथ, ऑप्शन दो दे रखा है गणपथ, ऑप्शन तीन दे रखा है पुरी पथ और ऑप्शन चार दे रखा है मालपथ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पुरी पथ है। क्या है? पुरी पथ है, जो कि आठ तरीकों में से एक नहीं है, याद करने का आठ तरीकों में से एक नहीं है वेदों को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से किसने योजना आयोग का स्थान लिया है? इनमें से कौन सा है जिस जो कि योजना आयोग का स्थान लिया है? ऑप्शन एक दे रखा वित्त आयोग, बी दे रखा नीति आयोग, तीन दे रखा है सीएजी और चार दे रखा चुनाव आयोग। तो योजना आयोग का स्थान किसने लिया है? नीति आयोग ने। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है उन्नीस सौ बानवे के तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से बनाई गई पंचायतों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? इनमें से कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन में दे रखा तीन साल का कार्यकाल, एक ऑप्शन क्या है? गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? इनमें से कौन सा है जो कि संवैधानिक निकाय नहीं है? ऑप्शन एक दे रखा यूपीएससी, ऑप्शन दो दे रखा भारत के महान्यायवादी, तीन दे रखा नीति आयोग, चार दे रखा चुनाव आयोग। तो दोस्तों इनमें राइट आंसर हो जाएगा संवैधानिक निकाय कौन सा नहीं है? नीति आयोग। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.